ज्योतिष शास्त्र की तरह अंक ज्योतिष से भी जातक के भविष्य, स्वभाव और व्यक्तित्व का पता लगता है। जिस तरह हर नाम के अनुसार राशि होती है, उसी तरह हर नंबर के अनुसार अंक ज्योतिष में नंबर होते हैं। अंक शास्त्र के अनुसार अपने नंबर निकालने के लिए आप अपनी जन्म तिथि, महीने और वर्ष को इकाई अंक तक जोड़ें और तब जो संख्या आएगी वही आपका भाग्यांक होगा। उदाहरण के तौर पर महीने के दो, ग्यारह और बीस तारीख को जन्मे लोगों का मूलांक दो होगा। अब जानेंगे कैसा होगा आज आपका दिन। तो मूलांक एक वालों के लिए कोई अप्रत्याशित धन का स्रोत आपको मिलने वाला है। गलत आदतों और जोखिम भरे व्यवहार से आपको बचना होगा। सोच समय कर, समझकर धन का प्रयोग करना होगा। दिशाओं को अपने अनुसार बदलने के लिए कठोर और सशक्त दृष्टिकोण की बजाय कुशलता का उपयोग करें। शुभ अंक होगा 26, शुभ रंग नीला। मूलांक दो की बात करते हैं। कड़ी मेहनत और दृढ़ विश्वास आपकी सफलता की कुंजी है। अपने स्वास्थ्य और वित्त की देखभाल करें। आवश्यकता अनुसार परिवार की राय लेना ना भूलें। आपके शिक्षक या पिता जैसा कोई स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से गुजर रहे हैं, ऐसे में उनके साथ रहें। शुभ अंक होगा ग्यारह, शुभ रंग भूरा। मूलांक तीन, कुछ नया और अलग करते रहें और गलतियां करने में संकोच ना करें, क्योंकि सीखने से ही आप निपुण बनेंगे। दूसरों की सेवा करना आपके लिए एक सुनहरा अवसर होगा। रिश्तों, साझेदारियों और व्यापारिक सौदों के लिए आज का दिन उपयुक्त है। शुभ अंक होगा इकतीस और शुभ रंग केसरिया। आइए बढ़ते हैं मूलांक चार की ओर। तो आज का राशिफल क्या कहता है कि आपको आर्थिक हानि को लेकर आप चिंतित हो सकते हैं। भविष्य की योजनाएं बनाएं। भविष्य में समृद्धि और शांति के लिए कानूनी या व्यावसायिक व्यवस्थाएं अभी से कर लें। शुभ अंक होगा उन्नीस और शुभ रंग नारंगी। मूलांक पांच की ओर बढ़ते हैं। गतिविधियों और समाजीकरण में बावजूद आपका मूड बिगड़ा हुआ रह सकता है। गाड़ी धीरे से चलाएं और हो सके तो सार्वजनिक परिवहन का प्रयोग करें। शुभ अंक होगा उनतीस और शुभ रंग होगा सफेद। अगला मूलांक है मूलांक छह। अपने माता-पिता या उनके समान किसी के साथ अपने संबंधों में संतुष्टि महसूस करेंगे। आपके द्वारा प्राप्त ज्ञान आपकी योजना को आगे बढ़ाने में मदद करेगा। घर या कार की मरम्मत या नवीनीकरण आपको परेशानी में डाल सकती है। शुभ अंक होगा उन्नीस और शुभ रंग होगा बैंगनी। मूलांक सात की बारी आती है तो आज आपको पता है कि इसके लिए कड़ी मेहनत विकल्प नहीं है। मन भ्रमित हो सकता है, इसलिए अपना ध्यान लक्ष्य पर रखें। जमकर जिस काम में लगे हुए हैं उस पर टिके रहें, सफलता जरूर मिलेगी। शुभ अंक होगा आठ और शुभ रंग होगा लाल। मूलांक आठ की बात करें, दुर्घटना से बचने के लिए सावधानी जरूरी है। अपने विश्वासों को पुनः व्यवस्थित करने और आध्यात्मिक विषय में शोध करने का यह एक अच्छा समय दिख रहा है। तो शुभ अंक होगा पंद्रह और शुभ रंग होगा गुलाबी। आखिरी मूलांक है मूलांक नौ। भाग्य और आकर्षण इस समय आपके सबसे अच्छे दोस्त हैं। सहयोग या संबंधों के क्षेत्र में भी सतर्क रहने की आवश्यकता होगी। कार्यस्थल के विवाद अनियंत्रित होकर आपके लिए चिंता का कारण बन सकते हैं। मेहनत करना जारी रखें और इससे बाधाओं को दूर करने में सफलता मिलेगी। शुभ अंक होगा दस और शुभ रंग होगा सफेद।